नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने पढ़ाई में व्यस्त होंगे। तो चलिए स्वागत करता हूं आपका अपना यूट्यूब चैनल mathsaddasaran में। फिर मैं हाजिर हो गया एक नया सेशन लेके SK JHA सर का रेलवे सामान्य विज्ञान का वॉल्यूम टू का प्रैक्टिस सेट पंद्रह में सभी करने वाले हैं। तो चलिए, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि हम कोई भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप टेलीग्राम चैनल से ज़रूर जुड़िए क्योंकि इन सभी का पीडीएफ मैं वहीं डालते रहता हूं। तो इससे क्या होगा, आपको बहुत फ़ायदा होगा। और वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक ज़रूर करें। प्लीज़ भाई लोग आप मुझे सपोर्ट करें, ठीक है। मैं सारण ज़िले के एक छोटे से गांव से हूँ, ठीक है, तो अपने इस भाई को ज़रूर सपोर्ट करें। चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है कि दो पदार्थ ए और बी के द्रव्यमान समान है, यानी कि इसका मास क्या है, समान है, और उनका वेग टू we और फाइव बी है, तो पदार्थ ए और बी के गतिज ऊर्जा का अनुपात क्या होगा। यानी कि अगर द्रव्यमान की बात की जाए तो दोनों का द्रव्यमान एम मान लीजिए कि एक का अगर दोनों का एम मान लीजिए कि ये एम है, ठीक है, दोनों का द्रव्यमान समान है। वी की बात की जाए, वेलोसिटी अगर we one की बात करें तो we one बराबर हम मान लेते हैं टू we और we to बराबर फाइव we यहाँ पे। तो ये काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी बराबर होता है half M V square. Kinetic energy बराबर होता है हाफ एम वी स्क्वायर। जब देखिए दोनों का वेग समान है, सॉरी द्रव्यमान समान है, तो द्रव्यमान को आप हटा दीजिए, द्रव्यमान से आपको लेना ही देना नहीं। मान लीजिए काइनेटिक एनर्जी वन और काइनेटिक एनर्जी वन नहीं ए और काइनेटिक एनर्जी ऑफ बी की बात करें तो ये आएगा हाफ एम वी, इसको we one square कर दें, इसको we to square कर देंगे तो ये हाफ एम और ये हाफ एम कट जाएगा, यानी कि क्या बच जाएगा we one square बटा we to square, यानी we one बराबर क्या है टू we है, तो टू we का स्क्वायर और we to बराबर फाइव we है तो फाइव we के स्क्वायर, ये भी क्या हो जाएगा फोर we square बट्टा पचास पच्चीस V square, V square V square cut गया, क्या बच गया आपके पास चार बट्टा पच्चीस, यानी कि अनुपात में देखेंगे तो चार अनुपात पच्चीस आपका सही आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन सी जो होगा ये आपका सही आंसर हो जाएगा। देखिए ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए काइनेटिक एनर्जी का क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर। अब इस प्रश्न में कह रहा है कि द्रव्यमान सेम है, यानी कि दोनों का जो मास है ये सेम है, तो हमने दोनों को बराबर कर दिया है। We one हमने अगर we one ना कह के इसे वी ए कह दें, यानी we of ए का वेलोसिटी ऑफ ए और वेलोसिटी ऑफ बी बराबर फाइव बी हो गया, तो काइनेटिक गतिज ऊर्जा निकालने में कोई दिक्कत है नहीं है, बिल्कुल निकाल सकते हैं। चलिए अगर समझ में आया हुआ तो वीडियो को लाइक जरूर करें। नेक्स्ट, एक जूल कितने कैलोरी के बराबर होता है?
एक जूल बराबर क्या होता है, देखिए four point four point one eight six calorie joule बराबर होता है एक कैलोरी। क्या होता है, एक कैलोरी होता है, यानी कि four point one eight six joule बराबर एक कैलोरी होता है। तो एक जूल बराबर कितना कैलोरी हो जाएगा, तो एक जूल बराबर हो जाएगा एक बट्टा four point one eight six. अब ये कितना चला जाएगा, जीरो पॉइंट टू फाइव के आसपास, यानी जीरो पॉइंट टू फाइव या टू फोर कह सकते हैं, एग्जैक्ट जीरो पॉइंट टू फोर के आसपास चला जाएगा। अगर ये दशमलव हटा देंगे तो जीरो पॉइंट टू फाइव से छोटा होना चाहिए, तो यही आपका ऑप्शन डी हो जाएगा zero point two five four. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस पे फ़ारेनहाइट में क्या होगा, यानी कि फ़ारेनहाइट में कितना मान होगा। देखिए हम जानते हैं फ़ारेनहाइट और सेल्सियस का जो इक्वेशन होता है वो होता है सी बट्टा सौ बराबर एफ माइनस बत्तीस बट्टा एक सौ अस्सी। अगर बीस पच्चीस सौ, बीस नवा एक सौ अस्सी काट दिए तो ये सी बटा पाँच हो गया। सेल्सियस का मान कितना दिया, माइनस का चालीस डिग्री, तो सी के जगह क्या रख देंगे, माइनस का चालीस डिग्री बट्टा पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बट्टा नौ। ये पाँच चालीस को काट दिया आठ बार में, ये इधर आके गुना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, माइनस का बहत्तर बराबर एफ माइनस बत्तीस, तो एफ का मान बत्तीस आके इधर क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो एफ का मान हो जाएगा बत्तीस प्लस सॉरी बत्तीस माइनस का बहत्तर, और बहत्तर में से बत्तीस जाएगा कितना आ जाएगा, माइनस का चालीस, यानी कि माइनस का चालीस हो जाएगा। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि खगोलीय पदार्थ देखने के लिए किसका उपयोग किया जाता है। तो खगोलीय पदार्थ देखने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं, तो दूरबीन का उपयोग करते हैं। किसका उपयोग करते हैं, खगोलीय पदार्थ को देखने के लिए दूरबीन का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ दूरबीन किसी ऑप्शन में नहीं है, तो इनमें से क्या हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, टेस्ला होता है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक माइक्रो एम्पियर प्रवाह का तात्पर्य क्या होता है, तो एक एम्पियर, एक माइक्रो की बात की जाए तो एक माइक्रो एम्पियर बराबर होता है six point two five into ten to the power अट्ठारह into ten to the power minus six कह सकते हैं, into ten to the power minus six, ये माइक्रो ये एम्पियर हो गया, यानी कि six point two five into ten to the power बारह इलेक्ट्रॉन पर सेकेंड होता है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, सिक्स पॉइंट टू फाइव, एक माइक्रो एम्पियर का प्रवाह तात्पर्य किससे होता है, तो six point two five into ten to the power बारह इलेक्ट्रॉन पर सेकेंड। तो ऑप्शन सी क्या हो गया, आपका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट, प्रकाश विद्युत सेल बदलता है। प्रकाश विद्युत सेल क्या बदलता है? यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में, ताप ऊर्जा को यांत्रिक में, कि प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक में, कि प्रकाश ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में। तो प्रकाश विद्युत जो होता है ये प्रकाश ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में बदलता है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। विद्युत सेल रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, थोड़ा सा इसे नीचे कर लें कि लोहे का जंग लगना किस प्रकार का परिवर्तन। तो लोहे में जंग लगना रासायनिक परिवर्तन है। क्या है? लोहे में जंग लगना रासायनिक परिवर्तन है। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। रासायनिक परिवर्तन क्या होता है कि जब कोई पदार्थ किसी अन्य पदार्थ से मिलकर एक नया पदार्थ बन जाता है तो वो रासायनिक परिवर्तन में होता है। जैसे लोहा में जंग लगना, अगरबत्ती का जलना भी रासायनिक परिवर्तन है, दूध का फटना भी क्या है? रासायनिक परिवर्तन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एल्केन का रासायनिक सूत्र क्या है? एल्केन का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो C N H two N plus two alkane का होता है। एल्कीन की बात की जाए तो C N H two N क्या होता है? ये एल्कीन का है। और C N C N H two N minus two ये एल्काइन का होता है। क्या होता है? एल्काइन का होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जब सोडियम फ्लोरीन के साथ अभिक्रिया करता है तो क्या बनता है? जब सोडियम फ्लोरीन के साथ अभिक्रिया करता है तो ये क्या बनाता है? तो ये निर्मित होने वाले यौगिक पिघली हुई अवस्था में विद्युत का एक सुचालक होता है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। और फ्लोरीन जो होता है सबसे प्रतिक्रियाशील रासायनिक तत्व होता है और हैलोजन तत्वों का सबसे हल्का सदस्य भी है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, इससे क्या होगा, थोड़ा सा मुझे मोटिवेशन आएगा और कंटिन्यू ऐसे ही वीडियो आएगा। नेक्स्ट, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने 1931 में किया था। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। न्यूट्रॉन क्या होता है? एक आवेश रहित मूलभूत कण होता है और न्यूट्रॉन परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन के साथ पाया जाता है। न्यूट्रॉन को स्मॉल एन से दर्शाया जाता है। चलिए नेक्स्ट, ग्लोबल वार्मिंग किस गैस से होता है? तो ग्लोबल वार्मिंग जो होता है सी ओ टू गैस से होता है। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि सी डबल ओ एच में कार्यात्मक ग्रुप क्या है? इसका कार्यात्मक ग्रुप क्या है? तो कार्बोक्सिलिक एसिड इसका कार्य कार्यात्मक ग्रुप है। तो कार्बोक्सिलिक एसिड यानी कि ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? आपका सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, इनमें से तरल तत्व कौन सा है? तरल तत्व पूछ रहा है। तो पारा, जस्ता, तांबा, पन्ना। पारा जो होता है ये तरल होता है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। पारा को हम लोग एच जी से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन कि निम्न में से हीरा क्या है? हीरा क्या होता है? हीरा एक तत्व होता है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। हीरा जो कार्बन तत्व का एक अपरूप भी होता है और कार्बन का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सी होता है। और हीरा का हाइब्रिडाइजेशन जो होता है ये एस पी थ्री होता है। नेक्स्ट, स्थिर ताप पर गैस के निश्चित द्रव्यमान का आयतन कम करने पर दाब क्या हो जाएगा? स्थिर ताप पर अगर गैस के निश्चित द्रव्यमान का आयतन कम करने पर दाब बढ़ेगा, क्या होगा? दाब बढ़ेगा। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। देखिए तापमान किसी वस्तु की उष्णता की माप होती है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि आधुनिक आवर्त सारणी में समूह 18 के मूल तत्वों अपनी बाह्यतम कक्षा में 8 इलेक्ट्रॉन होने वाले को छोड़कर अन्य सभी को क्या कहा जाता है? तो उन सभी को निष्क्रिय गैस कहा जाता है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। निष्क्रिय गैस कौन होता है? Helium, neon, argon, krypton, xenon तथा रेजॉन। ये सभी तत्व क्या होते हैं? रासायनिक रूप से क्या होते हैं? निष्क्रिय तत्व होते हैं। इन तत्वों को अक्रिय गैस या उत्कृष्ट गैस भी कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि मेढक जो है, मेढक गतिशील कीड़ों को बड़ी शीघ्रता से पकड़ लेता है क्योंकि क्योंकि उसकी गीली चिपचिपी जीभ जो होती है उसके सामने जुड़ी रह, रहती है और पीछे क्या रहती है? स्वतंत्र रहती है। क्या रहता है? उसका जो जीभ रहता है, गीला जीभ, चिपचिपी जीभ सामने जुड़ी रहती है और पीछे स्वतंत्र रहता है, जिससे जीभ को बाहर निकालता है और पकड़ के अंदर ले लेता है। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। मेढक जो होता है ये एम्फीबिया वर्ग के प्राणी है और एम्फीबिया वर्ग के प्राणी श्वसन क्लोमो त्वचा एवं फेफड़ों द्वारा क्या करते हैं? लेते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है कि अंतःकोशिकीय पाचन से संबंधित कोशिकीय संरचना है। तो अंतःकोशिकीय पाचन से संबंधित कोशिकीय संरचना कौन होता है? तो ये लाइसोसोम होता है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। लाइसोसोम जो होता है ये सूक्ष्म गोल इकहरी झिल्ली से घिरी थैली जैसी इसकी रचना होती है। नेक्स्ट, केंचुआ और बिच्छे में समान रूप से विद्यमान क्या होते हैं? केंचुआ और बिच्छों में समान रूप से क्या विद्यमान होते हैं? तो इनके सखंड शरीर जो है ये विद्यमान होते हैं। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। केंचुआ, जोंक, नेरिस आदि क्या होते हैं? ये एनिलिड वर्ग के प्राणी होते हैं। और केंचुआ को किसानों का मित्र भी कहा जाता है। केंचुआ को किसानों का मित्र भी कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि पुष्करम जो पूर्ण रूपेण एक संयुक्त फल के रूप में विकसित होता है वह क्या होता है? तो वह क्या होता है? हाइपेंथे हाइपेंथोडियम होता है। क्या होता है? हाइपेंथोडियम होता है। यानी कि ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। एंथोलॉजी में पुष्पों का अध्ययन कराता है। क्या होता है? एंथोलॉजी में जो होता है ये पुष्पम का यानी कि पुष्पों का अध्ययन एंथोलॉजी कहलाता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि थोड़ा सा इसको छोटा कर लें कि डीएनए में पाई जाती है, तो डीएनए में क्या पाया जाता है? तो डीएनए में पेंटोज शर्करा पाया जाता है। क्या पाया जाता है? पेंटोज शर्करा डीएनए में पाया जाता है। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। डीएनए यानी कि ये डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल डीएनए एवं प्रोटीन के बने होते हैं। नेक्स्ट, वातावरण के संदर्भ में जीवों का अध्ययन करने वाले विज्ञान की शाखा को क्या कहते हैं? तो जीवों का अध्ययन करने वाले शाखा को पारिस्थितिकी विज्ञान कहा जाता है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि जो हार्मोन ऋतु के अनुसार प्रजनन करने वाले प्राणियों के नरों में गौण लैंगिक लक्षण उत्पन्न करता है वो क्या कहलाता है? तो इसे टेस्टोस्टेरोन कहते हैं। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। टेस्टो टेस्टोस्टेरोन जो होता है पुरुषोचित लैंगिक लक्षणों के परिवर्तन को एवं यौन यौन आचरण को प्रेरित करता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि प्रकाश संश्लेषण में ऑक्सीजन कहाँ से आता है? तो प्रकाश संश्लेषण में ऑक्सीजन पानी से उत्पन्न होती है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। और क्लोरोफिल पौधे के हरे पत्तियों से पत्तियों से प्राप्त होता है। ठीक है, तो चलिए आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे ही वीडियो लेके आपके सामने हाजिर होता रहूँगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।